Vasovagal syncope एक कॉमन और आम तौर पर मामूली कंडीशन है और इन सिचुएशंस और असबाब को पहचान कर मैनेज किया जा सकता है। तो आए पता करते हैं इसके क्या असबाब हैं। वेसोवेगल रिस्पॉन्स, इसमें किसी खास स्टिमुलस या सिचुएशन से वेगस नर्व ओवर स्टिमुलेट हो जाती है। वेगस नर्व एक दिमाग की नर्व है जो मुख्तलिफ जिस्मानी फंक्शंस जैसे दिल की धड़कन और खून का दबाव यानी ब्लड प्रेशर के निज़ाम को संभालती है। इसकी आम वजूहात में ज़्यादा देर तक खड़े रहना यानी प्रोलॉन्ग स्टैंडिंग, बॉडी में डिहाइड्रेशन होना, शदीद जज्बाती दबाव या इमोशनल स्ट्रेस, ब्लड या सुई यानी नीडल को देखना, दर्द, टॉयलेट जाने और स्टूल पास करने के दौरान जोर लगाने और गर्मी शामिल हैं। वेसोवेगल syncope की निशानियां। प्री syncope यानी बेहोशी से पहले की अलामात। वेसोवेगल syncope अक्सर वार्निंग सिम्टम्स के साथ शुरू होती है, जैसे कि chakkar aana, उल्टी, पसीना और गर्मी का एहसास होना। बेहोशी तारी होना। अक्सर केसेस में लोग वक्ती तौर पर बेहोश हो जाते हैं। ये बेहोशी का वाकया आम तौर पर मुख्तसर होता है और होश आम तौर पर एक या दो मिनट के अंदर वापस आ जाता है। रिकवरी या होश में आना। होश में आने के बाद लोग कमज़ोर और डिसओरिएंट यानी अपने माहौल से नाशनास हो जाते हैं, लेकिन ये जनरली मुकम्मल तौर पर सही हो जाता है। इसकी तशखीस कैसे की जाए? तशखीस अक्सर मरीज की मेडिकल हिस्ट्री और बेहोशी के वाकयात की तफसील पर मबनी होती है। कुछ मामलात में तिब्बी टेस्ट कराए जाते हैं जिनमें दूसरे बेहोशी के असबाब को रूल आउट किया जाता है, जैसे दिल के मसाइल। इलाज। अक्सर वेजोवेगल syncope को ख़ास इलाज की ज़रूरत नहीं होती। इलाज में उन स्टिमुलस को पहचानना और अवॉइड करना जिनकी वजह से ये बेहोशी हो रही है, पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करना और हाइड्रेटेड रहना और उन मामलात में एहतियात करना जिसमें आपको ये कंडीशन होती है। बार बार होने या शदीद मामलात के लिए अपने डॉक्टर से रुजू करें जो आपको मुख्तलिफ तजावीज़ दे सकते हैं, जैसे कि काउंटर प्रेशर मैनूवर, मसलन जब बेहोशी का एहसास हो तब टांगों को क्रॉस करके और टांगों के पट्ठों को मजबूत करना या अलामात को कंट्रोल करने के लिए दवाइयाँ देना शामिल हैं। अगर आपको काउंटर प्रेशर का सही प्रोसीजर चाहिए तो कमेंट में लिखिए, मैं ज़रूर इस पे वीडियो बनाऊंगी। वेजोवेगल syncope की तशखीस। वेजोवेगल syncope आमतौर पर मामूली बीमारी है और अक्सर शदीद कॉम्प्लिकेशंस में मुब्तला नहीं होती। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपने डॉक्टर से राब्ता करें ताकि ये कंफर्म किया जा सके कि ये बेहोशी दूसरे मुमकिन असबाब की वजह से नहीं है और अगर ज़रूरत हो तो एक अच्छा मैनेजमेंट प्लान बनाया जा सके। बचाव यानी प्रिवेंशन।
Vasovagal syncope को बचाने का एक अहम हिस्सा उन सिचुएशंस को पहचानने और बचाने में है जो ये बेहोशी तारी करते हैं। अच्छी तरह से हाइड्रेटेड रहना और पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना, हेल्दी खाना खाना और स्ट्रेस को मैनेज करना भी मददगार हो सकते हैं। अब सवाल पैदा होता है कि डॉक्टर को कब दिखाया जाए। हालांकि vasovagal syncope अक्सर जानलेवा नहीं होती, लेकिन इम्पॉर्टेंट है कि आप डॉक्टर से राब्ता करें अगर बेहोशी के वाकयात बार बार, शदीद या परेशानी वाली अलामात के साथ आ रहे हैं। ये भी अहम है कि बेहोशी के दूसरे मुमकिन तिब्बी मसाइल को रूल आउट कर लिया जाए जो बेहोशी के सबब हो सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको कोई भी हेल्थ रिलेटेड टॉपिक के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए, प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिए।